Zee T V के शो Tujhse Hai Raabta में आए दिन ट्विस्ट एंड टर्न्स आते ही रहते हैं। हाल ही के एपिसोड में हमने आपको बताया था कि अवनी की तबीयत खराब हो जाती है और उसे खून देने के लिए Malhar इधर उधर भटकता है। वहीं अब आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे Kalyani अपनी इच्छा से अवनी की मदद करना चाहती है। Kalyani Malhar को कहती है कि आपको मेरी मदद करने से रोकने का कोई अधिकार नहीं है। Kalyani कहती है कि मुझे पता है बच्चे का खोना क्या होता है और वो अवनी को सेम दर्द से गुजरने नहीं देगी। Kalyani आगे ये भी कहती है कि ओ नेगेटिव ब्लड ग्रुप मेरी आई का है जिसकी जरूरत अवनी को है। लेकिन Malhar Kalyani को बोलता है कि तुम्हारी आई कभी नहीं आएंगी, जिस पर Kalyani पूरे विश्वास से कहती नजर आती है कि मेरी आई जरूर आएंगी। वहीं दूसरी तरफ पल्लवी दामिनी को बुलाती है जो कपड़ा मंत्री है और उसे एक बार औरंगाबाद जाने के लिए कहती है। दामिनी का कहना है कि मैं औरंगाबाद में पार्टी की बैठक और अपने घर आने की योजना बना रही हूँ और हमारी दोस्ती को रिश्ते और अपने स्वास्थ्य के बारे में कैसे बदलना चाहती है। पल्लवी कहती है कि कुछ और दिन बचे हैं और मैं गोदावरी की शादी देखना चाहती हूँ। दामिनी ने अनुप्रिया को घर की सफाई करते हुए नोटिस किया और पूछा कि वो घर की सफाई क्यों कर रही है। पल्लवी कहती है कि वह केवल हमारे घर में काम करती है और Aao Saheb अपनी बहू से कभी भी काम नहीं करवाते। वहीं दामिनी कहती है वो गठबंधन को ठीक करने के लिए घंटे में आ रही है। पल्लवी ने पल्लवी ने खुशी खुशी इस खबर को सूचित करने के लिए Aao Saheb के लिए सर हिलाया। अनुप्रिया खुशी से पूछती है गठबंधन तय है। पल्लवी उसे अपनी खुशी से दूर रहने के लिए कहती है। उसने गोदावरी को अनुप्रिया की साड़ी से उसकी एड़ी साफ करते नोटिस किया। अनुप्रिया कहती है कि मेरे पास केवल यही साड़ी है। Aao Saheb अनुप्रिया को खाना तैयार करने के लिए कहती है और उसे गेस्ट के सामने आने के लिए मना कर देती है। वहीं तभी विवेक Aao Saheb को बता देता है कि Kalyani ने अभी तक Malhar को सस्पेंड नहीं किया है। Aao Saheb का कहना है कि अगर Kalyani को अपनी माँ की प्यार की जरूरत है तो उसे Malhar को सस्पेंड किसी भी हालत में करना ही होगा। वहीं Kalyani घर आती है और अनुप्रिया को बोलती है कि मुझे आपसे बात करनी है। वो अवनी की कंडीशन में सब बताती है। वहीं Kalyani घर आती है और अनुप्रिया को बोलती है कि मुझे आपसे बात करनी है। वो अवनी की कंडीशन के बारे में सब बताती है, लेकिन अनुप्रिया Kalyani को मना कर देती है कि वो उसकी हेल्प नहीं कर पाएंगी। जिसके बाद Kalyani अपनी आई अनुप्रिया को कहती है कि आप ऐसी नहीं हो। तभी अनुप्रिया कहती है कि मैं पिछले पांच साल में बदल गई। वेल अब आगे शो में क्या क्या होता है देखना काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। आपको कैसी लगी ये स्टोरी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और टीवी से जुड़ी तमाम खबरों को जानने के लिए बने रहें हमारे साथ।